नमस्कार आप देख रहें न्यूस फोर नेशन और मैं स्वाती पांडे आपके साथ 15 अगस्त को पटना के गांधी मैदान में स्वतंतता दिवस के समरोह के मौके पर राजकिया समरोह मना जा रहा है जिसको लेकर ट्रैफिक जो विवस्ता है वो नए तरीके से बनाया गया है तो चली हम आपको बताते हैं कि यह नए ट्रैफिक रूट 15 अगस्त के लिए बनाये गया है आपको किस रास्ते से जाने से बचना होगा, कौन सा रास्ता बंद किया गया है और कौन सा रास्ता चालू किया गया है 15 अगस्त को पटना के गांधी मैदान में होने वाले राजिकिया समारो के कारण सोमवार को सहर की ट्रैफिक विवस्था बदल रही है सुबह 7 बजे से लेकर राजिकिया समारो के खत्म होने तक फ्रेजर रोड से गांधी मैदान तक गाडियों का परिचालन नहीं होगा इसके साथ ही कई दूसरे रूटों पर भी गाडिया नहीं चलेंगी इसके लिए पटना च्राफिक पुलिस की तरफ से विवस्थाओं में किये गए बदलाओं को लेकर शुकरवार को डीटेस जारी किया गया है उस दिन अपने घड से निकलने से पहले आप भी ट्राफिक प्लैन को देखकर निकले फ्रेजर रोड के पस्चिमी फ्लेक डांक बंगला चौराहा से गांधी मैदान तक सुबा साथ बजे से समारों के खत्म होने तक गाडिया नहीं चलेगी निउडाक बंगला चौराहा रोड से एसपी वर्मा रोड में कोई भी गाड़ी नहीं जाएगी कोतवाली टी से पुलिस लाइन तक पूरब की ओर जाने वाली सभी रास्ते कारिक्रम के समाप्ती तक बंद रहेंगे वोल्टास मोर से उत्तर की ओर जाने वाली गाड़िया विद्धापती मार्ग से बुद्ध मार्ग होते हुए पुलिस लाइन तिराहा तक ही जा सकेंगी पटना जंक्षन फ्लाइओवर से राम गुलाम चौर की ओर भी किसी गाड़ी को नहीं जाने दिया जाएगा प्राइवेट गाड़ियों फ्रेजर रोड मजरूल हक पत में पत से पटना जंक्षन डाक बंगला चौराहा तक वहां से पूरब की ओर भटचारे चौक पीर मुहानी होते हुए नाला रोड की ओर जा सकेंगी यदि कोई गाड़ी एक्जिवेशन रोड आ जाता है तो उसे बिग बजार के सामने कटिंग से पुना वापस भटचारिया मोर की ओर मोर दिया जाएगा गंगा पत से पतना कमिशनर ओफिस के सामने गोलंबर से एन सिन्हा इंस्ट्रिटूट और गांधी मैदान तक सिर्फ राजकिय समारों में शामिल होने वाले पास धारकों को ही की ही गाड़ी जाएगे फ्रेजर रोड में पतना जंक्षन डाग बंगला चौराहा से जेपी गोलंबर तक का पस्चिमी फ्लेक केवल राजिपाल सी एम उप्र मुख्यमंत्री के कार केट एवं उनके परिवार के गाड़िया वा रंगीन कारड़ारी अतिविशिस्ट अतिथियों के लिए देश रत्न मार्ग से डाग बंगला चौराहा एवं फ्रेजर रोड में डाग बंगला चौराहा से जेपी गोलंबर एवं चिल्ड्रेन पार्क होते हुए कारगिल चौक मार्ग पर सुबह 7 बजे से कारकरम समाप्त होने तक किसी प्रकार के गाड़ियों की पार्किंग नही चिरेया टांड पुल के पास दुर्गा मंदिर के उपर वर नीचे से माल वाहा गाड़िया उत्तर गोरिया टोली की ओर से ही जा पाएंगी मिछापूर आरो भी गोलंबर से माल वाहा गाड़िया उत्तर की ओर बुध मार्ग की तरफ नहीं जा पाएंगी आर ब्लॉक गोलंबर से कोई भी मालवाहाग गाड़ी उत्तर की ओर यानि आयकर गोलंबर तक नहीं जा सकेगी बेली रोड में दुमरा चौकी से भटचारे चौराहा तक मालवाहाग गाड़ीों की एंट्री पर रोक रहेगी पुलिस लाइन तिराहा से कोई भी कोमर्शियल गाड़ी पूरव गांधी मैदान की ओर से दक्षिर की तरफ बुद्ध मार्ग नहीं जाएगी वही ये पस्चिम की तरफ चली जाएगी पटना जंक्षन से गांधी मैदान आने वाले ओटो पटना जंक्षन डाग बंगला चौराहा होते हुए वहाँ से दाहिने मुढकर न्यू डाग बंगला रोड भटचारे चौक होते हुए 22 से मुढकर एक्जिविशन रोड में बिग बजार से दक्षिर कटिंग तक फिर आपको बताते हैं कि बांकी पूरा बस डीपो से चलने वाली बिहार राजपत परिवहन निगम की बसों का परिचालन वीर चंद पटेल पत स्थित सुल्तान पैलेस से आर ब्लॉक होर्डिंग पार्क होते हुए होगा अब आपको बताते हैं कि राजिके समारों में इंट्री और पार्किंग की क्या विवस्ता की गई है इकार्ड धारक यानि वी वी आईपी और वी आईपी अतित्यों के गाडियों की इंट्री एक्जिविशन रोड के सामने बने गांधी मैदान के गेट नमबर 10 से होगी समबंधित गाडियों के जाइवर गेट नमबर 10 के बाई एवं दाही ने निर्धारेत पारकिंग से अपनी गाडियों को पार्क कर सकेंगे पीला कार्ड या कार्ड प्रेस और मीडिया के लिए है इस कार्ड वाले लोगों की एंट्री गांधी मैदान के गेट नमबर 9 से होगी इनके लिए पार्किंग की जगह भी जिला प्रशासन की तरफ से तै कर दी है बाइक के लिए गांधी मैदान के बाहर सड़क के पूर्वी फ्लेक में उद्धोग भवन के सामने सड़क के किनारे पार्किंग विवस्ता की गई है विशेश विवस्ता क्या की गई है यह हम आपको बताते हैं CBI, SBI के सामने गांधी मैदान में बना गेट नंबर एक राजिपाल मुख्यमंत्री के साथ ही जहां की के लिए निर्धारित किया गया है समारों में भाग लेने वाले सेना पुलिस ग्री रक्षा वाहनी एवं एनसीसी के जवानों के इंट्री इसकेम हॉल के सामने बने गेट नंबर 5 पे होगी तो सुना आप लोगों ने ये विवस्ता की गई है पटना ट्राफिक पुलिस के तरफ से तो आप अगर बाहर निकलते हैं 15 अगस्त को तो आप अपने रूट एक बार देख लें कि आपको कहां से जाना है और कौन से रास्ता, कौन से मार्क बंद किया गया है इस वीडियो में बस इतना ही और भी वीडियो और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें न्यूस फॉर नेशन